नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. विपक्ष को मिलकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी को हराना है। क्यों हराना है? क्योंकि जनतंत्र को बचाना है। जनतंत्र क्यों खतरे में है? क्योंकि मोदी अधिनायकवादी हैं, तानाशाह हैं, तो उनके राज से, उनके प्रभाव से देश को बचाना है। यह है विपक्ष का नारा। अब एक प्रश्न उठता है, मान लीजिए कि ये विपक्ष की बात बिल्कुल सही है कि मोदी अधिनायकवादी हैं, जनतंत्र को अगर बचाना है तो मोदी को हराना है, तो मान लीजिए 2024 का चुनाव होता है लोकसभा का, मान लीजिए नहीं होगा ही, 2024 का लोकसभा चुनाव होता है और उसमें विपक्षी दलों का महागठबंधन या जो भी उसका नाम बनेगा वो जीत जाता है, उसकी सरकार बन जाती है। अब सवाल आएगा कि मोदी का जो जनतंत्र का मॉडल था वो तो चलेगा नहीं, उसी को हटाने के लिए तो आए हैं, तो मॉडल होगा कौन सा? उसका नमूना हम पश्चिम बंगाल में देख रहे हैं। पश्चिम बंगाल की बात इसलिए कर रहा हूँ, आप कहेंगे कि वहाँ तो तृणमूल कांग्रेस है, जो कर रही है तृणमूल कांग्रेस कर रही है, तो ये, ये पूरे तृणमूल कांग्रेस की बात पूरे विपक्ष पर कैसे थोप सकते हैं? थोप सकते हैं। उसकी वजह है, उसका कारण है, जो कुछ पश्चिम बंगाल में हो रहा है 2021 के विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद जो कुछ हुआ, उस, उसके बाद अभी पंचायत चुनाव में जो कुछ हो रहा है, हिंसा, अदालत की देखरेख, अदालत की नज़र होने के बावजूद हिंसा रुकी नहीं, सेंट्रल फोर्सेस के आने के बावजूद हिंसा रुकी नहीं, क्योंकि सेंट्रल फोर्सेस का डिप्लॉयमेंट जैसे होना चाहिए था हिंसा रोकने के लिए नहीं हुआ। सेंट्रल फोर्सेस का डिप्लॉयमेंट जो किया गया या नहीं किया गया, उसका एक ही उद्देश्य था कि ये हिंसा रुकनी नहीं चाहिए। अगर हमारी जीत के रास्ते में कोई भी आता है तो उसका सफाया हो जाना चाहिए। अब ये भी कहा जा रहा है कि तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ता ज़्यादा मरे हैं, 37 की फिगर आ रही है, अनऑफिशियल फिगर 45-55 की क्या कह रहा है, कौन क्या दावा कर रहा है, कहना मुश्किल है। तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ता ज़्यादा मरे हैं, ये सही बात है। तो क्यों ज़्यादा मरे हैं? बीजेपी वालों ने मारा, सीपीएम ने मारा या कांग्रेस ने मारा? तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने ही मारा। अब आप कहेंगे ये कौन सी बात हुई, अपनी ही पार्टी के कार्यकर्ता को क्यों मा-, मारेंगे? तो आप अगर एक एक केस का मुआयना कर लें, जांच कर लें, तो आपको पता चल जाएगा। तृणमूल कांग्रेस के जिन कार्यकर्ताओं ने पार्टी से बगावत करके निर्दलीय के रूप में चुनाव लड़ने की कोशिश की, नॉमिनेशन किया, वो मरे हैं। तृणमूल कांग्रेस के मरने वाले कार्यकर्ताओं में या मारे जाने वाले कार्यकर्ताओं में सबसे ज़्यादा संख्या ऐसे ही लोगों की।
तो मैंने शुरू में सवाल किया था कि फिर सवाल यह है कि ये तृणमूल कांग्रेस जो कुछ कर रही है, ममता बनर्जी की सरकार कर रही है, उस पर न तो हाई कोर्ट का असर है, न सुप्रीम कोर्ट का डर है, केंद्र सरकार का तो कोई डर है ही नहीं। उनको लगता है कि केंद्र सरकार ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगी, वो राष्ट्रपति शासन लगा सकती है, सरकार को भंग कर सकती है। अगर ऐसा किया केंद्र सरकार ने तो उसकी जो सिंपैथी जनरेट करने में ममता बनर्जी कामयाब होंगी, उसका मुकाबला बीजेपी नहीं कर पाएगी। तो इस बात को जानते हुए इसका वो फ़ायदा उठा रही है, लेकिन ये सब तो ममता बनर्जी कर रही हैं। तो उनके साथ जो बाकी दल हैं, जो पंद्रह दल जो तेईस जून को पटना में बैठे थे भविष्य की रणनीति बनाने के लिए, मिलकर चुनाव लड़ने के लिए, मोदी को हराने के लिए, उनकी चुप्पी का क्या मतलब है? हमारे यहाँ कहा जाता है कि मौन स्वीकृति का लक्षण है। तो कांग्रेस का मौन मतलब कांग्रेस के कार्यकर्ता, सीपीएम के कार्यकर्ता मारे गए हैं और ये दोनों पार्टियां चुप हैं। जो बाहर हैं, जो जनतंत्र की सुबह शाम दुहाई देते हैं, वो नीतीश कुमार चुप हैं, लालू प्रसाद यादव चुप हैं और वो डीएमके के एमके स्टालिन चुप हैं। तो आप नाम लेते जाइए ऐसे ही पंद्रह पार्टियों के नेताओं का, तो आपको पता चलेगा इनमें से किसी का कोई बयान नहीं आया, इनमें से किसी को पश्चिम बंगाल में हिंसा होती हुई दिख ही नहीं रही है। ये दरअसल ममता बनर्जी के विराट स्वरूप को देखने के आदी हैं, ये उनको ये सूक्ष्म रूप दिखाई ही नहीं दे रहा है। ये हिंसा हो रही है, कोई कार्यकर्ता मारा जा रहा है ना, हिंसा तो मणिपुर में हो रही है। पश्चिम बंगाल में कौन सी हिंसा हो रही है? पश्चिम बंगाल में तो जनतंत्र की स्थापना हो रही है। पश्चिम बंगाल में डेमोक्रेसी को मजबूत किया जा रहा है। पश्चिम बंगाल में अधिनायकवादी ताकतों, सांप्रदायिक ताकतों को आने से रोकने की कोशिश हो रही है। ये है नया मॉडल डेमोक्रेसी का विपक्षी दलों का। हाई कोर्ट कहता रहा सेंट्रल फोर्सेस बुलाइए, स्टेट का चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जो है वो हीला हवाली करता रहा। आखिर में जब कंटेम्प्ट की बात आई, कंटेम्प्ट का मुकदमा चलाने की बात आई, धमकी दी गई, हटा दिए जाने की बात तो नहीं कही गई, एक्शन लेने की बात कही गई, तब सेंट्रल फोर्सेस को रिक्विजिशन किया गया। फिर 22 कंपनी सिर्फ की गई, फिर डांटा हाई कोर्ट ने, तो फिर 800 कुछ कंपनियां रिक्विजिशन हुई। लेकिन सवाल यह है कि केवल रिक्विजिशन से क्या होगा? केंद्र से आप मांगेंगे सुरक्षा बल, केंद्र प्रोवाइड कर देगा, वहाँ केंद्र की जिम्मेदारी खत्म। उसके बाद राज्य में पहुँचने के बाद उनके डिप्लॉयमेंट की जिम्मेदारी तो राज्य सरकार पर है। और ममता बनर्जी कह रही हैं कि इस हिंसा से हमारा तो कोई लेना देना ही नहीं है। ये तो आप कह रहे थे कि सेंट्रल फोर्सेस, मतलब वो सीधे नहीं बोल रही हैं, हाई कोर्ट को कह रही हैं कि आप कह रहे थे सेंट्रल फोर्सेस बुलाइए तो हिंसा नहीं होगी, तो ये क्यों हो रही है हिंसा? तो इस हिंसा के लिए जिम्मेदार कौन है? Central forces.
अब आप समझिए किस तरह की राजनीति चल रही है और किस दिशा में राजनीति चल रही है। तो सेंट्रल फोर्सेस पर सारी हिंसा की जवाबदेही, जिम्मेदारी तय कर दी है और ममता बनर्जी ने अपने हाथ झाड़ लिए हैं कि हमको, हम, हमसे कोई मतलब नहीं, हमारी पुलिस ने कुछ नहीं किया। सही बात है, उनकी पुलिस ने असल में कुछ किया नहीं, इसीलिए ये सब हो रहा है। अगर उनकी पुलिस कुछ करती तो ये नहीं होता। तो ममता बनर्जी ने मान लिया है कि वो चलेंगी तो अपने ही रास्ते से, अपने ही तरीके से, अपने तरीके में बदलाव लाने की कोई भी कोशिश ये केवल धोखा है। जो अभिषेक बनर्जी तीन चार महीने घूमे पूरे पश्चिम बंगाल में और ये प्रचार किया कि इस बार हमने तय किया है कि किसी भी सूरत में पंचायत चुनाव में हिंसा नहीं होने देंगे, हम किसी हिंसक वारदात में शामिल नहीं होंगे, उसका उल्टा हो रहा है। दरअसल वो जगा रहे थे अपने कार्यकर्ताओं को कि जीतना है, किसी भी कीमत पर जीतना है, क्योंकि उनको लगता है कि इस जीत से ममता बनर्जी और मजबूत होगी और विपक्षी एकता की जो पहल चल रही है, कोशिश चल रही है, उसमें उनका कद और बढ़ जाएगा। इसके लिए इससे उनको लग रहा है कि ये ये संदेश जाएगा कि पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस को हराने वाला कोई नहीं है। तो इसका आगे का क्या मतलब हुआ? इसका आगे का मतलब समझिए, ममता बनर्जी की योजना समझिए, उनकी रणनीति को समझिए। इसका मतलब है कि आगे विपक्षी एकता की मेज पर जब वो बैठेंगी, कहेंगी कि पंचायत चुनाव में सीपीएम और कांग्रेस ने मिलकर लड़कर देख लिया हमसे, उनकी क्या हैसियत है ये पता चल गया उनको, ज़मीनी हकीकत पता चल गई, तो अब अच्छा होगा कि लोकसभा चुनाव में ये ना आए, मतलब चुनाव न लड़े। जो वो शुरू से कह रही है कि पश्चिम बंगाल हमारे लिए छोड़ दीजिए, हम बीजेपी को हरा देंगे, अगर बीजेपी को हराना है तो पश्चिम बंगाल हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। लेकिन पश्चिम बंगाल की राजनीति में बदलाव के संकेत मिल रहे हैं। इसलिए नहीं कि पंचायत चुनाव में हिंसा हुई, इसलिए नहीं कि हाई कोर्ट ने फटकार लगाई, इसलिए नहीं कि सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली, इसलिए भी नहीं कि अभिषेक बनर्जी ने पंचायत चुनाव से पहले पूरे प्रदेश में अभियान चलाया कि हिंसा मुक्त चुनाव होगा, इन सब का कोई असर नहीं। एक मुद्दा आप कह सकते हैं कि ममता बनर्जी के खिलाफ तो तमाम मुद्दे हैं, लेकिन सिर्फ एक मुद्दा किसी भी सरकार को गिराने के लिए, किसी भी सरकार को चुनाव में हराने के लिए, किसी भी पार्टी को हराने के लिए एक मुद्दा काफ़ी होता है, बाकी मुद्दे उसके साथ बाकी जुड़ जाते हैं। तो एक मुद्दा कौन सा हो सकता है जो तृणमूल कांग्रेस की हार का कारण बन सकता है? और वो मुद्दा है शिक्षा भर्ती घोटाला या शिक्षा भर्ती में हुआ घोटाला। शिक्षकों की और गैर शिक्षकों की भर्ती में पैसा लेकर भर्ती की गई।
ये बात सामने आ गई, खुल गई, अदालत में मामला चल रहा है। उसमें अभिषेक बनर्जी के भी शामिल होने के प्रमाण मिल रहे हैं। ईडी उसकी जांच कर रही है कि इसमें केवल केवल पैसा नहीं लिया गया, मनी लॉन्ड्रिंग भी हुई है। यानी मनी लॉन्ड्रिंग, ईडी आता है तो दो मतलब होते हैं उसके, कि एक काले धन को सफ़ेद किया गया है, गलत तरीके से पैसा कमाया गया है, और दूसरा पैसा बाहर भेजा गया है। ईडी के समन पर जाने से बच रहे थे अभिषेक बनर्जी। पहले हाई कोर्ट में रिट फाइल की और कहा कि जो है ईडी को हमारी जांच करने का कोई अधिकार नहीं है, ईडी को जांच से रोक दिया जाए। हाई कोर्ट ने मना कर दिया। हाई कोर्ट के फैसले के विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट गए। सुप्रीम कोर्ट में ईडी ने कहा कि हमको हमको यानी ईडी को, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को इंडिविजुअल्स की भी जांच करने का अधिकार है। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ईडी बिल्कुल ठीक कह रही है, हाई कोर्ट ने भी ठीक कहा, हम ईडी की जांच रोकने या ईडी के आपको समन भेजने के अधिकार को मानते हैं और आपकी याचिका को खारिज करते हैं। सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली। देखिए, ये सब घोटाले घपले की जो बातें आती हैं, इसमें पब्लिक जो है थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी वाले माइंडसेट में होती है, सही है कि गलत है। ये जिस पर आरोप लगता है वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता है, पॉलिटिकल वेंडेटा है, राजनीतिक बदले की भावना से हो रहा है। ममता बनर्जी तो खैर और ज़ोर से चिल्लाती हैं और चिल्ला ही रही हैं, उनकी पूरी पार्टी चिल्ला रही है। लेकिन उनके पहले के शिक्षा मंत्री पार्थ चैटर्जी और उनकी करीबी सहयोगी अर्पिता मुखर्जी, उनकी गिरफ्तारी और गिरफ्तारी से उनसे पहले उनके घर से बरामद भारी मात्रा में जो कैश टेलीविज़न पर लोगों ने देखा, कैमरे पर देखा, उससे बंगाल के लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। इतना कैश किसी एक व्यक्ति, एक नेता के घर में हो सकता है। उसने जनता की नज़र में उनको दोषी ठहरा दिया। अदालत से जब भी ठहराया जाए, पता नहीं कब, कितने साल लगेंगे, महीने लगेंगे, पता नहीं है, लेकिन जनता की नज़र में तृणमूल कांग्रेस शिक्षा भर्ती में घोटाले की दोषी ठहराई जा चुकी है। और ये मामला हर परिवार से जुड़ा हुआ है, परिवार के बच्चे के भविष्य से जुड़ा हुआ है, जिससे तृणमूल कांग्रेस ने खिलवाड़ किया। और ये जो गलत तरीके से भर्ती किए गए थे, अदालत के आदेश के बाद और और सीबीआई और ईडी की जांच के बाद उनकी नियुक्तियां रद्द कर दी गई। फिर से मेरिट लिस्ट के आधार पर भर्तियां होंगी या हो रही हैं। ममता बनर्जी ने एक कार्यक्रम में, जिसमें हाई कोर्ट के लगभग सभी न्यायाधीश आए हुए थे, कहा कि हमारे खिलाफ जो भी एक्शन लेना हो लीजिए, हमारे खिलाफ जो भी मुकदमा चलाना हो चलाइए, लेकिन लोगों की नौकरी मत लीजिए। यानी उनका कहना था हमने रिश्वत लेकर भर्ती कर ली है, लेकिन उनको, उनकी भर्ती को आप सही ठहरा दीजिए।
तो ऐसा तो होने वाला नहीं था, ऐसा हुआ भी नहीं। तो शिक्षक भर्ती घोटाला ममता बनर्जी के गले की फांस बन गया है। इससे ममता बनर्जी के लिए निकलना लगभग असंभव जैसा है, क्योंकि जब जनता एक बार किसी फैसले पर पहुँच जाती है, जब उसको लगता है कि नहीं ये व्यक्ति दोषी है, और मैं बार-बार उदाहरण देता हूँ, एक ही सबसे बड़ा उदाहरण जो है वो बोफोर्स का। बोफोर्स का मुद्दा आया तो एक एक समय के बाद लोगों को लगा कि राजीव गांधी दोषी है और लोगों ने सज़ा दे दी। अदालत का फैसला क्या आया, कैसे आया, कौन-कौन दोषी ठहराया गया, किसने रिश्वत ली, किसने नहीं ली, वो सब बात की बात हुई। लेकिन उससे पहले चुनाव में जनता ने अपना फैसला सुना दिया। तो इस बार लोकसभा चुनाव में ममता बनर्जी के खिलाफ जनता, पश्चिम बंगाल की जनता अपना फैसला सुनाने वाली है। ये जो हिंसा, ये हत्या, डराना, धमकाना, मारना, बलात्कार, आगजनी, इस सब के बावजूद जब जनता खड़ी हो जाती है तो ये सब कहीं टिकता नहीं है। ये ममता बनर्जी से बेहतर कौन जानता है। चौंतीस साल के लेफ्ट फ्रंट के राज को उखाड़ कर फेंका था ममता बनर्जी ने। वो कहावत है कि जो लोग तलवार के सहारे जीते हैं उनको तलवार से ही मरना पड़ता है। तो जो हिंसा की राजनीति के सहारे जीते हैं उनको हिंसा की राजनीति ही लेकर जाती है। और तृणमूल कांग्रेस और ममता बनर्जी के लिए वो दिन आने वाला है जो दिन बुद्धदेव भट्टाचार्य के लिए आया था। नंदीग्राम और सिंगूर बुद्धदेव भट्टाचार्य और लेफ्ट फ्रंट और सीपीएम, सीपीएम के लिए जो है एक तरह से उनके गले का फंदा बना था। शिक्षक भर्ती घोटाला ममता बनर्जी के गले का फंदा बनने जा रहा है, ये बड़ा साफ दिखाई दे रहा है। बात केवल समय की है। लोकसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने, चुनाव प्रचार और मतदान, उसके बाद मतगणना तक इंतजार करना होगा, उससे ज़्यादा नहीं। ममता बनर्जी इसीलिए परेशान है, इसीलिए घबराई हुई है। उनको लगता है कि अगर सीपीएम और कांग्रेस पार्टी चुनाव मैदान में उतरी तो उनकी हालत और ख़राब हो जाएगी। और ममता बनर्जी सत्ता से बाहर रहकर अब सरवाइव नहीं कर सकती। उन्होंने भ्रष्टाचार का और गुंडागर्दी का इतना बड़ा तंत्र खड़ा कर लिया है अपने आसपास कि उसको उसको रोज़ भोजन चाहिए, भोजन चाहिए गुंडागर्दी का, भोजन चाहिए भ्रष्टाचार का, पैसे का। वो सत्ता में रहे बिना मिल नहीं सकता है। अब वो ममता बनर्जी नहीं है 2011 से पहले वाली जो संघर्ष से सच्चाई के बल पर चलकर अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़कर जीतने वाली ममता बनर्जी नहीं है। और ममता बनर्जी के साथ साथ अभिषेक बनर्जी भी संकट में है।
ये सुप्रीम कोर्ट से राहत न मिलना उनके लिए बहुत बड़ा झटका है। अब जांच एजेंसियों की जांच और तेज़ होगी और तृणमूल कांग्रेस के अभिषेक बनर्जी सहित बाकी नेताओं के लिए बचना और कठिन हो जाएगा। तो वो तो कानूनी लड़ाई है, वो चलती रहेगी। मैं तो जनता की अदालत की लड़ाई की बात कर रहा हूँ। जनता की अदालत में तृणमूल कांग्रेस अपना मुकदमा हार चुकी है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।